नमस्कार आप देख रहे हैं डंके की चोट पर मैं हूँ आपके साथ शुवानी पांडे अफगानिस्तान में तालिबान के बढ़ते आतंक के बीच किस महिला ने आतंक्यों के सामने जाकर कहा मैं तुम्हारे सिर्फ पर गोली मारूंगी तालिबान के खौफ से किस चैंपियन का शरी टुकडे टुकडे हो गया क्या आपने पंजशीर के शेर्स से कापते तालिबान की तस्वीरें देखी हैं किस महिला ने बताया कि ताबूत में लड़कियों को भर कर पाकिस्तान ले जाते हैं न्यूज 18 पर देखिये तालिबान का बारूदी तैखाना एक्स्क्लूसिव दुनिया के सामने आ गया है इमरान जिन्पिंग का तालिबान प्लान और हिंदुस्तान में सियासत का हैरान करने वाला तालिबान फ्रेम ये सभी बड़ी खबरें दिखाएंगे डंके की चोट पर इस वक्त तालिबान से जुड़ी एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है अफगानिस्तान के अंदराब बागलान के तीन जिले तालिबानी आतंकियों से चीन लिये गए हैं इतना ही नहीं तालिबानी आतंकियों के कबजे से चुड़ाये गए जिलु में अफगानिस्तान का जंडा भी फेराया गया है यानि अफगानिस्तान पर पूरी तरह कबजे में जुटे तालिबान के लिए ये पहला बड़ा जटका है बता जा रहा है कि तालिबान के खलाफ लड़ रहे अफगानी लोगों के इस गुट का नेतृत अब्दुल हमीद दादगर कर रहे हैं अलाकि अपनी इस बड़ी हार पर तालिबान अब तक खामोश है अफगान सरकार में रक्षामंत्री रहे बिस्मिल्ला मौमदी ने भी इस बात की पुष्टी की है मौमदी के मुताबिक नौट इस्टर्न बागलान प्रोविंस के पुल एहिसार देश साला और बानु जिले तालिबान आतंकियों से मुक्त करा लिये गए है यानि की एक बड़ी काम्याबी है ये अफगानी नागरिकों के लिए इस तरह तस्वीरें भी हम में देखी लगातार जो अफगानी नागरिक हैं वहाँ पर अब वो विद्रो के मूड में हैं क्योंकि लगातार सडकों पर उनके द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है तालिबान का अब जहां पर अफगानिस्तान पर कब्सा है वही दूसरी और अपनी जान जो कि में डालते हुए हम्मत जुटा कर ये सभी अफगानी नागरिक एक जुट हो गए हैं और अब खबर आ रही है कि तीन ऐसे जिले हैं अफगानिस्तान में जिनको अब तालिबानियों से खाली करा लिया गया है इन तीनों जिलों से तालिबान को खदेडा गया है और ये अफगानी नागरिकों के द्वारा ही क पुले, इसार, दे, साला, जिले ये सभी जिले मुक्त करा लिये गए हैं तालिबान से यानि की एक बड़ी कोशिश जो की सफल हुई है जिस तरह लगातार तालिबान वहाँ पर बरबरता अपनाते जा रहा है और लोग दैशत में हैं, डरे हुए हैं, कुछ ऐसे भी नागरिक हैं जो हाँ से निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कुछ ऐसे नागरिक जो अब भी वहाँ पर मौझूद हैं और उनके पास कोई विकल्प नहीं है इसलिए उन्होंने एक ऐसे विकल्प को चुना, जिसके जरीए वो तालिबान को ख़देर सके अफगानिस्तां से और देखिए किस तरह अफगानिस्तां का जंडा भी उंचा किया गया है वहाँ पर अफगानिस्तान के इस जंडे के सम्मान के लिए वहाँ पर जो अफगानी नागरिक मौझूद हैं वो लगाता डटे हुए हैं शेहरों में गलियों में कई जलूं में अब लगातार प्रदर्शन किया जा रहा है तालिबान के खिलाफ और अगर ये एक जुटता इसी तरह आगे बनी रही तो वो समय दूर नहीं होगा जब तालिबान को हार कर अफगानिस्तान छोड़ कर एक बार फिर भागना होगा और इस बार ये सफलता इन अफगानी नागरिकों की होगी तस्वीरे देखिए ये तीन जलू में यहां पर तालिबानी